श्री शिवाय नमस्तुभ्यम, ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आज भाद्रपद मास की मासिक शिवरात्रि है। इस दिन रात्रि के समय में भगवान शिव शंकर की पूजा का शुभ समय है। आप भगवान शिव को प्रसन्न करके अपने मनोकामनाओं की पूर्ति कर सकते हैं। महाकाल शिव आसानी से प्रसन्न होने वाले और भक्तों की झोली में उनकी मनोकामनाओं को भर देने वाले देव हैं। ये मन के विकार, दुख, दरिद्रता, अकाल मृत्यु, भय, ग्रह दोष को दूर करने वाले और पुत्र, धन, संपत्ति, सुख, समृद्धि आदि प्रदान करने वाले हैं। दोस्तों, परम पूज्य गुरुदेव जी के बताए हुए कुछ अचूक उपाय आज मैं आपको बताने वाली हूँ, जिसे मैंने अच्छे से सुना है और समझा है और मैं आपके साथ ये उपाय आज शेयर करने वाली हूँ जो आज के दिन आप कर सकते हैं। जिन लोगों के घर में धन-वैभव की कमी रहती है और नौकरी-व्यापार में परेशानी चल रही है या घर में तनाव की स्थिति बनी रहती है, इस उपाय को आप कीजिए और शंकर भगवान के सामने जो मैं बता रही हूँ उसे चढ़ाइए और अपनी मनोकामना को बोल दीजिए। परम पूज्य गुरुदेव जी का ऐसा कहना है कि अगली शिवरात्रि को आते आते आपकी वो मनोकामना ज़रूर पूरी हो जाएगी। इसके लिए आपको एक काली मिर्च लेना है और सात काली तिल्ली के दाने लेने हैं। इनको आप साथ में लेकर के शिव मंदिर आज शाम के समय चले जाइए और अपनी मनोकामना को बोलते हुए जो कुछ भी आपकी इच्छा है, ये काली मिर्च और सात काली तिल्ली के जो दाने हैं वो भोलेनाथ पर चढ़ा दीजिए। थोड़ी देर वहाँ बैठकर श्री शिवाय नमस्तुभ्यम का जप कर लीजिए। ओम नमः शिवाय का भी आप जप कर सकते हैं। वैसे भी जब भी मंदिर जाते हैं, बैठकर थोड़ी देर मंदिर में टाइम देकर ही आना चाहिए, बिल्कुल खड़े खड़े जाना आना ऐसा नहीं करना चाहिए। ये परम पूज्य गुरुदेव जी का कहना है कि जो कोई भी सच्चे मन से इस क्रिया को करता है उसकी मनोकामना ज़रूर पूरी होती है। दोस्तों, इसके साथ ही मैं आपको एक और बात बताना चाहती हूँ कि कई लोग वहाँ जाकर खाली लोटा लेकर घर से चले जाते हैं, वहाँ जाते हैं, मंदिर में पानी भरते हैं और फिर वहीं शंकर जी को चढ़ा देते हैं। ऐसी गलती आप कभी भी ना करें। आप घर से पानी भर करके ही ले जाएं और फिर वो शंकर जी पर जल चढ़ाएं। गुरु जी कहते हैं कि ऐसा करने से शंकर जी प्रसन्न होते हैं, आपके घर की दुख दरिद्रता नष्ट होती है। दोस्तों, आज शाम को आप मंदिर ज़रूर जाएं, मंदिर जाकर ये उपाय ज़रूर करें। मुझे पूरा यकीन है कि गुरुजी द्वारा बताए गए इस अचूक उपाय का असर ज़रूर हमारी ज़िंदगी पर होगा। जिन व्यूवर्स को ऐसी कोई भी समस्या है वो कमेंट सेक्शन में लिखकर बता सकते हैं, मैं ज़रूर कुछ ना कुछ उपाय सर्च करने की कोशिश करूँगी।
शिवरात्रि से जुड़े कुछ और भी उपाय हैं जिन्हें हम कर सकते हैं। जो लोग संतानहीन हैं उन लोगों को आज के दिन आटे के शिवलिंग की पूजा करनी चाहिए। वे कम से कम 11 शिवलिंग बनाएं और इन सब का 11 बार गंगाजल से अभिषेक करें, विधि पूर्वक पूजन करें। ऐसा करने से संतान योग बनता है। शिवरात्रि के दिन केवल 21 बेलपत्र लें और उस पर चंदन से ओम नमः शिवाय लिख लें और ओम नमः शिवाय मंत्र के उच्चारण के साथ एक एक करके शिव जी को अर्पित करें। ऐसा करने से मनोकामनाएं सिद्ध होती हैं। यदि आपको अपने जीवन में धन धान्य, सुख और समृद्धि चाहिए तो शिवरात्रि के दिन शिव जी को जौ चढ़ाएं, जो जौ को पवित्र अनाज माना जाता है। यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं और उससे मुक्ति नहीं मिल पा रही है तो आप महामृत्युंजय मंत्र का जाप करें। मंत्र जाप से पूर्व शिव जी की पूजा बेल पत्र, चंदन, फूल, फल, धूप, दीप आदि से कर सकते हैं। यदि तनाव है और उससे छुटकारा पाना चाहते हैं तो शिवरात्रि पर शिव जी की पूजा करें। उसके पश्चात ओम नमः शिवाय मंत्र का कम से कम 108 बार जप करें। इससे आपके मन को शांति मिलेगी। यदि आपके वैवाहिक जीवन में कोई संकट है तो शिवरात्रि पर पति पति और पत्नी दोनों साथ में शिव और माता पार्वती की पूजा करें। आपका दाम्पत्य जीवन सुखमय होगा। जिनका विवाह किन्हीं कारणों से नहीं हो पा रहा है उन लोगों को शिवरात्रि के दिन शिवलिंग का गाय के दूध में केसर मिलाकर अभिषेक करें। जल्द ही पॉजिटिव रिजल्ट देखने को मिल सकता है। पुराणों में शिवरात्रि का व्रत सभी मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाला बताया गया है। प्रत्येक महीने शिवरात्रि पर भोलेनाथ और देवी पार्वती जी की पूजा करने से सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद मिलता है। शिवरात्रि तिथि शिव शंभु को बहुत ही प्रिय है। महादेव की उपासना के लिए शिवरात्रि के चार प्रहर की पूजा शुभ मानी जाती है। मान्यता है जो भादों में शिवरात्रि का व्रत रख इन चारों प्रहर की पूजा करता है उसे भौतिक सुखों की प्राप्ति होती है, साथ ही सुयोग्य वर मिलता है। भादो शिवरात्रि पर कई शुभ योग का संयोग भी बन रहा है जो इस दिन के महत्व में बढ़ोतरी कर रहा है। इस भाद्रपद शिवरात्रि पर गुरु पुष्य योग, सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग बन रहे हैं। ये तीनों ही योग सुबह छः बज के तीन मिनट से शाम चार बज के सोलह मिनट तक रहेंगे। इस योग में शिव पूजा बहुत पुण्यकारी मानी जाती है। इन योगों में भगवान भोलेनाथ की उपासना करने से हर कार्य शुभ हो जाते हैं।
शिवरात्रि पर शाम के समय यानी कि शाम छः बजे से रात नौ बजे तक शिवलिंग पर दूध से अभिषेक करने से धन संबंधित परेशानियों से निजात पाई जा सकती है। और इस दौरान ओम ह्रीं ईशानाय नमः मंत्र का जाप करना चाहिए। ओम ह्रीं ईशानाय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए। दोस्तों, वास्तु से जुड़े हुए और भी किसी टॉपिक के बारे में जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। धन्यवाद।